अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, टॉपिक का नाम है Hepatitis, जो कि बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है। हेपा का लफ्ज़ी मतलब होता है लीवर और टाइटस का मतलब होता है इन्फ्लामेशन। एक ऐसी बीमारी जिसमें लीवर में सोजिश हो जाए, इन्फ्लामेशन हो जाए, आप इसको Hepatitis का नाम दे देते हैं। Hepatitis अल्कोहल, ड्रग्स और टॉक्सिन मटेरियल, इनकी वजह से भी हो जाता है। और इवन Hepatitis मोस्टली कोज करने वाले वायरल इन्फेक्शंस हैं, जिसमें Hepatitis वायरल इन्फेक्शन में ए है, बी है, सी है, डी है और ई वायरस, ये सारे वायरस हैं जो कि डिफरेंट तरह के Hepatitis कोज करते हैं। Hepatitis ए कौन सा है? एक ऐसा Hepatitis ए जिसमें आरएनए वायरस जो कि एचएवी है, Hepatitis ए वायरस जो कि करता है, जो कि आरएनए वायरस है। ये जो आपके सामने वायरस है ये आरएनए नॉन एनवेलप है, आरएनए इसके पास जेनेटिक मटेरियल है, कवरिंग कोई भी नहीं है, नॉन एनवेलप है। शेप इसकी आइकोसाहेड्रल, डब्बे की तरह वाला होता है। अगर ये आपको हो जाता है तो ये माइल्ड शॉर्ट टर्म डिजीज़ है, कुछ वक्त तक रहती है, बाद में ख़त्म हो जाती है। आप इसको पीला यरकान भी कहते हैं, येलो फीवर भी कहते हैं। ये ट्रांसमिट होता है, ये बीमारी कैसे होती है, ये वायरस कैसे जाता है? फीसिस पखाने से, ड्रिंकिंग सीवेज कंटेमिनेटेड वाटर, जो गंदा पानी पीने की वजह से Hepatitis ए हो जाता है। इसकी वैक्सीन दुनिया भर में मौजूद है और इसकी एंटीवायरल थेरेपी अवेलेबल नहीं है। Hepatitis बी कैसे होता है? ये Hepatitis बी कौन करता है? ये करने वाला एचबीवी है, Hepatitis बी वायरस है, जो कि डीएनए एनवेलप वायरस है। डीएनए होता है जेनेटिक मटेरियल और इसके ऊपर कवरिंग है, ये एनवेलप है। लीवर सिरोसिस करता है, लीवर को डैमेज करता है। ये कैसे वायरस जाता है? ये ट्रांसमिट होता है सलाइवा से। अगर किसी का थूक लग जाए जिसको Hepatitis बी है तो उसके सलाइवा से, कंटेमिनेटेड ब्लड से, मदर से बेबीज को हो जाता है। इसकी वैक्सीन भी अवेलेबल है और इवन की इवन अल्फा इंटरफेरॉन ये आजकल medicine के तौर पे यूज़ कर रहे हैं Hepatitis बी के इलाज के तौर पर। Hepatitis सी कौन करता है? एचसीवी, जो कि आरएनए एनवेलप वायरस है। आरएनए रखता है और कवरिंग भी है, एनवेलप भी है। ये सिरोसिस करता है, ये आप डैमेज करता है लीवर को, हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा, ये लीवर कैंसर कोज करता है, इवन डेथ भी कर देता है। ये ट्रांसमिट होता है अगेन ब्लड से, सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से, ब्रेस्ट फीडिंग से, शेयरिंग नीडल से, टूथ ब्रश से, इन सबसे ये फैलता है, जिसका नाम क्या है? Hepatitis सी वायरस है। इसकी वैक्सीन भी अवेलेबल नहीं है। एंटीवायरल थेरेपी मौजूद है जो कि इंटरफेरॉन और राइबो, राइबोवायरिन, ये हमारे पास एज अ medicine के तौर पे प्रोटीन हम यूज़ करते हैं, जो कि Hepatitis सी के इलाज में कॉमन यूज़ कर रहे हैं। Hepatitis डी करने वाला एचडीवी वायरस है, जिसको डेल्टा वायरस कहते हैं। ये भी सफेरिकल एनवेलप वायरोइड है, सफेरिकल एनवेलप वायरोइड है। और सबसे बड़ी बात, Hepatitis डी कहाँ मौजूद होता है? एच बी वी के अंदर मौजूद होता है, जिसको Hepatitis बी वायरस बीमारी करता है, Hepatitis बी, साथ में उसको Hepatitis डी भी हो जाता है। अगर Hepatitis डी हो रहा है तो Hepatitis बी भी हो जाता है। उसकी वजह क्या है? क्योंकि एच बी वी के अंदर कौन रहता है? Hepatitis डी वायरस रहता है। ये अगर देखा इसका ट्रीटमेंट अगर देखा जाए तो आप इसको ट्रीट भी करवा सकते हैं। हमें बचना चाहिए, प्रिवेंट करना चाहिए बी Hepatitis बी वायरस से, जो कि Hepatitis बी करता है। मतलब ये एक ऐसा वायरस है जिसकी वजह से बी भी होगा और डी भी होगा, क्योंकि ये दोनों इकट्ठे रहते हैं। Hepatitis E virus H E V, जो कि ये वायरस है जो कि Hepatitis ई करता है, नॉन एनवेलप है, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए वायरस है। सबसे बड़ी बात, इसकी सिम्टम सेम टू सेम ऐसे है जैसे एच ए वी की। मतलब कि Hepatitis जो ए वायरस है जो Hepatitis ए करता है, उस तरह की सेम टू सेम सिम्टम है Hepatitis ई के। और इसका जो मेन सोर्स है, जो Hepatitis ई वायरस जहाँ से हमें डिस्कवर हुआ, जिसका मेन सोर्स है वो बेटा क्या है? पिग है। सुअर के अंदर से ये निकलता वायरस जिसका नाम क्या है? Hepatitis ई वायरस। जज़ाकल्लाह खैर।